आदरणीय अभिभावकों, सम्मानित अध्यापक साथियों एवं प्रिय विद्यार्थियों, आज मैं सुरेंद्र कुमार उपस्थित हूं एक नया विषय लेकर, और वो नया विषय सीधे सीधे आपके और आपके बच्चों से जुड़ा हुआ विषय है। किसी भी देश की, किसी भी राष्ट्र की असली संपत्ति होते हैं उस राष्ट्र के बच्चे। आज के बच्चे ही कल के नागरिक बनेंगे। आज के बच्चे ही कल के ऑफिसर, कल के डॉक्टर, कल के नेता, कल के इंजीनियर या फिर कल के अच्छे किसान बनेंगे। यदि हम आज के अपने बच्चों को एक अच्छी शिक्षा दे दें, उनकी शिक्षा रूपी नींव को मजबूत कर दें, तो हमारा राष्ट्र पुनः एक बार पूरी दुनिया पर राज कर सकता है, पूरी दुनिया में सर्वोपरि हो सकता है। हमारे पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने कहा है, education is the most important weapon which you can use to change the world. शिक्षा ही वो सबसे महत्वपूर्ण हथियार है जिसका प्रयोग हम इस दुनिया को बदलने में, परिवर्तन करने में प्रयोग कर सकते हैं। शिक्षा हमारे देश के लिए बहुत अच्छे, सभ्य, पढ़े लिखे और स्किलफुल नागरिक तैयार कर सकती है। इसी बिंदु को मद्देनजर रखते हुए हरियाणा सरकार ने अधिसूच 2020 में एक अधिसूचना जारी की और उस अधिसूचना के अंतर्गत संपूर्ण राज्य में Model Sanskriti Schools की स्थापना का विषय रहा। आपको मैं यहां बता दूं, शिक्षा को केंद्र में रखते हुए, शिक्षा को ध्यान में रखते हुए, हमारे आने वाली पीढ़ियों की शिक्षा को ध्यान में रखते हुए और हमारे आज के बच्चों को एक गुणवत्ता परक शिक्षा देने के लिए कटिबद्ध हमारी सरकार, जिसने एक अधिसूचना जारी की कि राज्य के प्रत्येक खंड स्तर पर एक Model Sanskriti School की स्थापना की जाएगी। और सरकार ने विद्यालय शिक्षा निदेशालय को आदेश दिए कि संपूर्ण राज्य के प्रत्येक खंड स्तर पर एक Model Sanskriti School की स्थापना की जाए।
और वो सपना अब साकार हो चुका है। हमारे राज्य के प्रत्येक खंड स्तर पर एक मॉडल संस्कृति वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय की स्थापना एवं खंड में कई government model primary Sanskriti primary schools की स्थापना की जा चुकी है। अगर हम अपने जिले जिले भिवानी की बात करें तो इसके प्रत्येक खंड अर्थात भिवानी, लोहारू, बवानी खेड़ा, तोशाम, कैरू, सभी खंडों में एक एक मॉडल संस्कृति सीनियर सेकेंडरी स्कूल की स्थापना की जा चुकी है। और इसी सत्र अर्थात 2021-22 से मॉडल संस्कृति स्कूल शुरू हो चुके हैं। ये क्या, ये मॉडल संस्कृति स्कूल क्या है, इसके बारे में चर्चा करने के लिए, इसके बारे में आपसे बात करने के लिए मैं यहां उपस्थित हूं। और आइए जानते हैं कि क्या है ये मॉडल संस्कृति स्कूल। अगर हम मॉडल संस्कृति स्कूल्स की बात करें तो हमारे पास दो प्रकार के मॉडल संस्कृति स्कूल हैं। एक है राजकीय मॉडल संस्कृति वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय अर्थात government model Sanskriti senior secondary schools, और दूसरे हैं राजकीय मॉडल संस्कृति प्राथमिक विद्यालय अर्थात government model Sanskriti primary schools. प्रत्येक खंड स्तर पर एक सीनियर सेकेंडरी स्कूल की स्थापना की गई है। पूरे राज्य में 136 government model Sanskriti senior secondary schools स्थापित किए जा चुके हैं और पूरे राज्य में 1418 government model Sanskriti primary school स्थापित किए जा चुके हैं। आप सभी के बच्चों के लिए, रूरल एरिया के बच्चों के लिए, शहरी क्षेत्र के बच्चों के लिए, अर्थात सबके लिए, जिनके माता-पिता अपने बच्चों को इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में पहुंच पढ़ाना चाहते थे, या जब भी हम उनसे बात करते थे तो बात आती थी कि हम तो हमारे बच्चों को सीबीएसई स्कूल में, सीबीएसई एफिलिएटेड जो स्कूल्स हैं वहां पढ़ाना चाहते हैं। तो लीजिए, अब आपके पास गवर्नमेंट स्कूल्स में सभी प्रकार के ऑप्शंस अवेलेबल हैं। चाहे आपका बच्चा इंग्लिश मीडियम में पढ़ना चाहता है, चाहे आपका बच्चा हिंदी मीडियम में पढ़ना चाहता है, चाहे आपका बच्चा हरियाणा बोर्ड अर्थात स्टेट बोर्ड से एफिलिएटेड स्कूल में पढ़ना चाहता है, चाहे आपका बच्चा सीबीएसई संबद्ध स्कूल में पढ़ना चाहता है, सभी प्रकार के ऑप्शंस हमारी सरकार ने हमारे लिए उपलब्ध करा दिए हैं। और इसी प्रकार से इन गवर्नमेंट मॉडल सीनियर सेकेंडरी और प्राइमरी स्कूल्स की स्थापना की गई है।
इसके बारे में सभी अभिभावकों, सभी बच्चों और हम सभी अध्यापकों को पता अवश्य होना चाहिए, ताकि हम किसी भी बच्चे को सही दिशा, सही निर्देशन, सही गाइडेंस दे सकें। अगर हम बात करें government model senior secondary schools की, तो there are 136 government model senior secondary schools all over Haryana at block level, and there are 1418 government model Sanskriti primary schools all over the state. अगर हम बात करें, आज हमारे समाज में जिस भी बच्चे को, जिस माता-पिता को पता है कि प्रत्येक खंड स्तर पर एक गवर्नमेंट मॉडल स्कूल की स्थापना की जा चुकी है, तो प्रत्येक बच्चा कहता है, कह रहा है, मैं तो मॉडल स्कूल में पढ़ूंगा। प्रत्येक बच्ची कहती है, मैं तो मॉडल स्कूल में पढ़ूंगी। आइए हम जानते हैं कि मॉडल स्कूल की, की अवधारणा है क्या, इससे किस प्रकार से आपके बच्चे को फायदा हो सकता है, किस प्रकार से आपके बच्चे का भविष्य एक सही दिशा में जा सकता है, किस प्रकार से आप अपने पैसे का सदुपयोग कर सकते हैं और किस प्रकार से आप अपने बच्चे को गुणवत्ता परक शिक्षा प्रदान कर सकते हैं। आइए हम जानते हैं कि मॉडल स्कूल की अवधारणा क्या है। हरियाणा सरकार ने एक अधिसूचना जारी की और विद्यालय शिक्षा निदेशालय को आदेश दिया इस तरीके की व्यवस्था करने का। सरकार ने बहुत बड़ा बजट इसके लिए जारी किया और स्थापना कर दी Model Sanskriti Schools की। ये स्कूल 2021-22 अर्थात इसी सत्र से शुरू हो चुके हैं, जिनमें अभी प्रवेश शुरू है। प्रत्येक खंड स्तर पर एक government model Sanskriti senior secondary school की स्थापना की गई है। जैसे मेरा अपना स्कूल है government model senior secondary school Kairu, district Bhiwani. इसी प्रकार से प्रत्येक ब्लॉक लेवल पर जो बॉयज स्कूल था या को एजुकेशन वाला जो स्कूल था, उसी स्कूल को government model Sanskriti senior school, senior secondary school में स्थापित कर दिया गया है एवं वहां पर बहुत ही उच्च दर्जे की गुणवत्ता परक सुविधाएं उपलब्ध करा दी गई हैं। इसी सत्र से शुरू हो चुके हैं ये स्कूल। ये school English medium and Hindi medium दोनों मीडियम से चलेंगे, अर्थात आपके बच्चे के पास एक ऑप्शन होगा कि वो इंग्लिश मीडियम क्लास में पढ़ना चाहता है या हिंदी मीडियम क्लास में। प्रत्येक कक्षा में इस सत्र केवल कक्षा 10 और 12 अर्थात जो बोर्ड की कक्षाएं हैं उनको छोड़कर, क्योंकि उनका एनरोलमेंट पहले से ही स्टेट बोर्ड में हो चुका है, इसलिए उन दो कक्षाओं को छोड़कर इसी सत्र से बाकी सभी कक्षाओं में एक अलग से सेक्शन होगा जो इंग्लिश मीडियम का होगा।
एक सेक्शन हिंदी मीडियम का, एक सेक्शन इंग्लिश मीडियम का। आपके और आपके बच्चे के पास एक ऑप्शन है कि वो किस मीडियम से शिक्षा ग्रहण करना चाहता है। इन स्कूलों में को एजुकेशन होगा, सह शिक्षा की व्यवस्था होगी, अर्थात कोई भी लड़का हो चाहे लड़की हो, चाहे वो किसी भी जाति, धर्म या क्षेत्र से संबंध रखता हो, वो वहां पर शिक्षा ग्रहण कर सकता है। ये स्कूल्स सीबीएसई द्वारा एफिलिएटेड हो चुके हैं। सभी स्कूल्स को सीबीएसई नई दिल्ली द्वारा मान्यता मिल चुकी है। यहां पर एक विशेष बात यह है कि Model Sanskriti Schools की का जो प्रबंधन है वो लोकल लेवल पर अर्थात ग्रामीण स्तर पर ही स्कूल मैनेजमेंट कमेटी को दे दिया गया है। स्कूल मैनेजमेंट कमेटी अर्थात कौन है? आप हैं, हमारे बच्चों के पेरेंट्स हैं, हमारे गांव के, हमारे समुदाय के लोग हैं। वो अपने बच्चों के लिए जिस प्रकार की व्यवस्था करना चाहें उस विद्यालय में कर सकते हैं। जिस प्रकार की डेवलपमेंट प्लान वो बनाना चाहें वो स्कूल डेवलपमेंट प्लान बनाकर सरकार को सौंप सकते हैं, निदेशालय को सौंप सकते हैं। निदेशालय आपकी जरूरत अनुसार, आपकी आवश्यकता अनुसार उसी प्रकार की व्यवस्था करने के लिए तैयार है। इन स्कूलों में 134 ए, आर्टिकल 134 ए के तहत अलग-अलग प्रकार की क्रमशः 20 और 10% सीटें भी आरक्षित की गई हैं, ताकि बीपीएल और ईडब्ल्यूएस श्रेणी के बच्चे वहां पर 134 ए के तहत दाखिला पाकर अपनी शिक्षा पूरी कर सके। आरटीई अधिनियम 2009 के अनुसार यहां पर हरियाणा सरकार की जो रिजर्वेशन पॉलिसी है, जिस प्रकार से एससी, बीसीए, बीसीबी या फिर दिव्यांग, इन सभी सीडब्ल्यूएसएन चिल्ड्रन, इन सभी के लिए अलग-अलग सीटें आरक्षित कर दी गई हैं, ताकि वो बच्चे CBSE affiliated school, English medium school अपने ही गांव में, अपने ही समुदाय में शिक्षा पा सकें, शिक्षा ले सकें। इसके अलावा अगर हम बात करें, आप पूछ सकते हैं कि क्या इसमें कुछ फीस लगेगी? जी हां, सरकार ने एक नॉमिनल सी फीस इस स्कूल के बच्चों के लिए रखी है, लेकिन केवल उन बच्चों के लिए जो इंग्लिश मीडियम लेना चाहते हैं, ऑप्ट करना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं। हिंदी मीडियम में पढ़ने वाले बच्चों के लिए कोई फीस नहीं है। इंग्लिश मीडियम के लिए कितनी फीस है इसका भी हमें पता होना चाहिए। इसमें दो प्रकार की थोड़ी सी फीस लगेगी। एक होगी वन टाइम फी, जो कि एडमिशन फीस है, केवल एक बार आपको देनी है आजीवन। बच्चा मान लीजिए आज कक्षा प्रथम में दाखिला लेता है तो उसको प्लस टू तक ये एडमिशन फीस केवल एक बार देनी है।
इसके अलावा आपको कुछ मंथली फीस भी देनी है, मासिक फीस भी देनी है। वन टाइम फीस जो रहेगी वो प्राइमरी स्कूल के लिए, जो government model primary school English medium है, उनके लिए रहेगी five hundred rupees one time, केवल एक बार। जो कक्षा एक से कक्षा पांचवीं तक के बच्चों के लिए है और कक्षा छह से कक्षा बारह अर्थात सिक्स टू ट्वेल्थ, उन बच्चों को ये वन टाइम एडमिशन फीस देनी होगी वन थाउजेंड रुपीज। एक बार जिस कक्षा में पहली बार आपका बच्चा इंग्लिश मीडियम में जाएगा तो एक बार आपको ये फीस पे करनी है। ये वन टाइम फीस कोई बहुत लंबी चौड़ी, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। इसके अलावा मंथली फीस भी क्लास वाइज अलग-अलग रखी गई है। जैसे कक्षा एक से तीन तक टू हंड्रेड रुपीज पर मंथ, केवल दो सौ रुपये। कक्षा चार से कक्षा पांच, इन दो कक्षाओं के लिए two hundred fifty rupees per month. कक्षा छह से कक्षा आठ, सिक्स टू एट्थ, ये फीस रहेगी थ्री हंड्रेड रुपीज पर मंथ। और कक्षा नाइन्थ और टेंथ के लिए रहेगी फोर हंड्रेड रुपीज पर मंथ। और कक्षा इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ, चाहे वो कोई भी स्ट्रीम हो, उनके लिए फीस रहेगी रुपीज फाइव हंड्रेड पर मंथ। ये नॉमिनल से फीस सरकार ने रखी है, निर्धारित की है। और आपको मैं यहां यह भी बताना चाहूंगा कि यह फीस सरकार को नहीं चाहिए, ये हमें सरकार के किसी खाते में जमा नहीं करानी है। ये फीस स्कूल के अकाउंट में रहेगी और एसएमसी अपनी मर्जी से स्कूल में जिस भी इंफ्रास्ट्रक्चर की आवश्यकता हो, एसएमसी को लगे कि हमारे बच्चों के लिए विद्यालय में इस तरीके की व्यवस्था होनी चाहिए, इस पैसे को सरकार की ग्रांट्स के अलावा एसएमसी को स्वतंत्रता रहेगी कि इस पैसे को वो अपने स्कूल के डेवलपमेंट पर प्रयोग कर सके। अर्थात ये पैसा आपके ही विद्यालय पर खर्च किया जाएगा, आपके ही बच्चों पर खर्च किया जाएगा। ये है मॉडल स्कूल का कॉन्सेप्ट। अब कुछ और सवाल आपके हो सकते हैं कि प्रत्येक कक्षा में कितने बच्चे होंगे, अध्यापक कौन होंगे, स्कूल में क्या-क्या सुविधाएं होंगी, क्या-क्या फैसिलिटीज होंगी। आइए अब हम बात करते हैं कि हमारे पास क्लास साइज क्या होगा, स्टूडेंट टीचर रेशियो क्या होगा, कौन-कौन सी फैसिलिटीज हैं जो एक सामान्य स्कूल से अधिक होंगी हमारे गवर्नमेंट Model Sanskriti Schools में, और किस प्रकार से आपके बच्चे एक मॉडल स्कूल में पढ़कर अपने जीवन को नई दिशा दे सकते हैं।